वेल्कम टू एक्सेसिबल टेक्ट सेंटर इस यूटूब चैनल पर आपको स्क्रीन रीडिंग सॉफ्ट्वेयर यानि की जॉज और एंडवीडिये के साथ मिलती है कम्प्यूटर की बेसिक नॉलेज तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब टू एक्सेसिबल टेक्ट सेंटर अ नमस्कार, मेरे नाम सर्वजीत है, आज के इस टिटोरियल में हम देखेंगे की टेबल में रोज और कॉलम्स को डिलीट या इंसर्ट कैसे कर सकते हैं, ठीक है तो मेरा लट्टो पॉन है, टाइटल चेकर लेता हूँ मैं, इंसर्टी से, देखिए मैंक्रसोफ वर्ड में मेर ठीक है, तो मैंने इसमें कुछ डेटा डाला है, मैं आपको दिखा देता हूँ, पहले कॉलम में, पहले कॉलम में सीरियल नमबर, सेकेंड में नेम, थर्ड में जंडर, फोर्थ में एड्रेस, और फिफ्ट में क्लास, ठीक है, ये पहली रोव है, ये कॉलम हैडिंग है, इस सेकेंड रो में, मैं सेकेंड रो में चलूँगा, ये सीरियल नमबर एक है, राजू, मेल, एड्रेस इनका डेली, फिर्स्ट क्लास, इनकी फिर्स्ट में है, ठीक है, और दूसरी रो में हम देखें क्या है, टू, राजिश है, दूसरे राजिश है, जैंडर उनका मेल है, जैंडर उनका मेल है, जैंडर तूका ड्रेस, और ये क्लास फिर्स्ट में है, ठीक है, ये हमारी थर्ड रो हो गई, और फूर्थ रो, ठीक है, फूर्थ रास्ट रो ब्लैंक है, तो में काम करते हैं, इस रो को डिलीट कर देते हैं, देखें, जिस रो को delete करना है हमारा cursor वही होना चाहिए cursor मेरा वही है fourth row में मैं alt press करूंगा layout tab में जाने के लिए देखे मैंने alt press किया तो home tab आ रहा है अब layout tab में जाने के लिए right arrow का भी यूज कर सकते हो left arrow का मैं left arrow यूज करूंगा जिससे की जल्दी आ जाए लेखे अब delete करने के लिए tab से जाना पड़ेगा मैं tab press करता हूँ delete button drop down आ रहा है यहां मैं spacebar करूंगा spacebar किया यहां पर कुछ options आ रहा है पहला है delete cells दूसरा delete columns तीसरा delete rows तीसरा है ठीक है मैं हमें rows row को delete करनी एक यहां पर मैं enter कर दोंगा देखे हम देख लिए हमारे इसमें कितनी row है देखे देखे row 2 of 3 row 3 of 3 देखे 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 आपने तो हमारे पास वाली column पर मेरा cursor है अब column delete करना है तो जिस column को delete करना होगा वही पर में cursor रखना पड़ेगा हम class वाले column को delete कर देते हैं मैं फिर से layout tab में चलूँगा अब टैब प्रेस करूंगा फिर से delete में जाने के लिए इस बार किया प्रेस बार किया डिलेट columns यहाँ पर मैं enter कर देता हूं देखे अब column देख लेते हैं हमार पास कितने है देखे column 2 of 4 बोल रहा है यहाँ चारी column बचें हमार पास तीन rows और 4 columns बचीं है देखे end of अब यहाँ पर नहीं है अब यहाँ पर नहीं है बस एड्रेस तरह है class वाला column हमार पास नहीं अब देखे तो देखे इस तरह से अब माल लिए यह कि मुझे यह जो address है क्योंब इसी cell को मुझे delete करना है address address डेली गुजराद मुझे रखना है डेली गुजराद मुझे रखना है और क्योंब एड्रेस जो column heading है उसको मुझे delete करना है यह address तो इस address वाले cell में करसा रखा मैंने इस डेलीट प्रफ यह जेली गळना है पहले यह जा रहा delete cell dot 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 यहां मैंने एंटर किया पहले option इस में shift cells यहां पर मैं एंटर करता हूं देखते हैं क्या होता है पहला कोलम है सीरियल नंबर देखिया बोला कॉलम टुफ्री पहले फोर्थ है बोला कॉलम ट्री देखिये अब आगे एड्रस नहीं है हाथ यहां है जैंनि हमाबतास तीनी कॉलम मचे अ बेखिये साँ अ के चैनल के कचांड युद्टेट रो में जाओं यूब का ईए पहली क्लूं पास यूवy कॉलम है यह दूसरी रो में हमार पास चार कॉलम है तो इस तरह से हम एक चल को भी डिलीट कर सकते हैं मैं अंडू कर लेता हूं मेरे पास एड्रेस आया चुका है अब माल लेजिए कि मुझे अब इसके नीचे मुझे एक रो इंसर्ट करनी है जो ब्लैंक रो में इंसर्ट कर लेता हैं शिखते हैं कि रो और कॉलम इंसर्ट कैसे करते हैं मैं लेउट टैब में जाता हूं टैब से इंसर्ट में जाऊंगा अब मुझे ब्लैंक रो इंसर्ट करनी है तू के नीचे इंसर्ट ब्लैंक रो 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 इंसर लास्ट रो हमारी ब्लैंक है यह देखा आपने एक रो इंसर्ट करने का एक तरीका और है मैंने पहले भी बताया था जब टेबल क्रेट किया था वह आप जाके देख सकते हैं अब मालेजे मुझे कॉलम मालेजे मुझे एड्रेस मुझे जेंडर और जेंडर के राइट में एक कॉलम क्रेट करना है आप एड्रेस के राइट में एक जो हमारा क्लास वाला कॉलम हमने किया था था ठीक है क् tis और क्राम को फिर से इसे इνसर्ट कर लेते हैं एड्रेस के राइट में अगर मुझे क्लास वाला कॉलम रखना है तो एड्रेस में मैंने करसा रखा और अल्ट प्रेस करके लियाउट टैब में जाऊंगा कॉलम इंसेट करना हैं कॉलम इंसेट अबाओ नहीं करेंगी इससे रो होगी एड्रेस के लिफ्ट में करना होगा तो यहाँ पर एंडर करोंगा मैं करना है यहां पर मैं एंडर कर देता हूं हमार पास चार कॉलम थे कितने कॉलम है यह पांच कॉलम हो गया है यह कॉलम हमने इंसर्ट कर लिया है इसमें डाल देता हूं टो लोग है तो इसमें डाल देता हूं सब्सक्राइब ट्रहिए है और दूसरे के डाल देता हूं क्लास सब्सक्राइब तो एद डी सेकंड क्लास ठीक है वह कि अब वह मां शुवाइं आधि ट्रोंग यह में काम करता हूं मैं माल लिजी मुझे यह वन अ मल लेजे लिए क्लास के लेफ्ट में एक कॉलम एड करना है जिसमें मैं चाहता हूं की एज एड करने इन दोनों की एज कितनी है तो मैं क्लास पर करसा रखूंगा और लियाउट टाइब में जाऊंगा क्लास के लेफ्ट में एक कॉलम एड करना है एज के लिए इंसर्ट लेफ्ट आ रहा है यहां पर एंडर कर दोंगा देखिए एक लेफ्ट पार एड क्लास और यहां पर हम एड कर रहेते हैं एज एज पहले की डाल देते हैं हम और दूसरे की डाल देते हैं फाइज हो गई एज हो गई एज की एज है जार सब्सक्राइब करना और इंसर्ट करना इंसर्ट कैसे करते हैं सीख लिया फ्रोज भी देखा हमने नीचे कैसे इंसर्ट करेंगे माल लेजे मुझे यह राजेश है ना राजेश पहली की बीच में एक और एड़ करना है थीक है तो मैं काम चाहरं में पर क mezal अर्कम कािए और लेज़़ी में जाऊंगा घेब से लेता हो इंसर्ट में ने इनसर्ट भी लोग किया था पहले तो मैंकरता हुं में इंसर्ट अबहफ कर लीता हूं अब अब आफ एंटर करता हूं देखते हैं राजेश पर पार एक दर्ध हुए गी नहीं कि फाल तो हो चुकिया हमारे पास यह पास सिंद पर लेंग हुगी यह आपर इसका सेरियल नमबर देता है हम त्री और नाम देता है सोनु सोनु मेल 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 इसके आइलर देता है इसकी एज देता है हम चैँ और प्लास कर देता है इसकी थर्ड ठेक है देए थर्ड इसका सेर नमबर ट्री और फों एड्रेशिस को स्क्की में है ये चैज आलए और प्लास इसका थर्ड बता इस तरीके सांग कर सकते हैं तो अंदर नैविगेट कैसे करना है ये भी आप मेरे पहले वाली वीडियो में देख सकते हैं जो मैंने table create करना बताया है तो I hope कि आपको ये समझ आया होगा table में rows और columns कैसे insert करना है और delete कैसे करना है ठीक है so thank you so much